दोस्तों, विंटर सीजन स्टार्ट होने वाला है और विंटर सीजन में जो गुलदाउदी का पौधा है ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अगर आप इस समय अगर इसकी केयर अच्छे से कर देंगे तो ये फ्लावरिंग आपको जो है, अगर एक गमले में अगर एक पौधा लगा है तो उसमें आप हज़ारों फूल ले सकते हैं। तो आज मैं आपको पूरा वीडियो में बताऊंगा कि इसकी केयर कैसे करी जाती है और इसमें कौन सी खाद दी जाती है जिससे कि इसकी ग्रोथ अच्छी हो और जल्दी से इसकी ग्रोथ हो और आपको ज़्यादा फ्लावर मिले। अगर आप नर्सरी से कोई पौधा लाएंगे गुलदाउदी का तो उसके बारे में भी बताऊंगा कैसे केयर की जाती है उसकी, जिससे कि आप देखते होंगे कि नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं हम, उसमें कुछ फूल खिले रहते हैं और घर लाते हैं तो वो मुरझा जाते हैं और पौधा भी ख़राब हो जाता है। तो उसका कारण भी बताऊंगा कि क्यों होता है ऐसा, और अगर आप उसको ला रहे हैं उसको रिपोर्ट करके कैसी मिट्टी उसके लिए बनानी है वो भी सब बताऊंगा वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। गुलदाउदी के पौधे के बारे में मैंने कई वीडियो बना रखे हैं, आप उसमें देख सकते हैं अगर आपको और जानकारी चाहिए इसमें। तो आज जो वीडियो है ये इसमें जो इसकी जो खाद कौन सी दी जाती है जिससे इसकी अच्छी ग्रोथ हो उसके बारे में है। ये देखिए, जैसे मैंने गुलदाउदी का एक पौधा ये है, तो इसमें अभी फूल तो अभी आएंगे नहीं, एक आध महीने में फूल आएंगे इसमें। तो उससे पहले हम जो इसकी केयर करते हैं वो बताऊंगा आपको। सबसे पहले जो गुलदाउदी का जो पौधा है वो कम से कम दस बारह इंच के पॉट में लगा हो तो उसमें और अच्छी फ्लावरिंग होगी, क्योंकि जितना बड़ा पॉट होगा आपका उतने ज़्यादा फूल इसमें खिलेंगे। कई लोग कहते हैं छोटे, आप नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं तो वो छोटे पॉट में होता है, उसमें तीन चार फूल खिले रहते हैं। उसका कारण ये रहता है कि उसमें वो केमिकल खाद जो डी ए पी और एन पी के यूज करते हैं उसकी वजह से उसमें फूल खिलते हैं, और आप घर लाकर उसको कैसी भी मिट्टी में लगा देते हैं तो उससे पौधा जो होता है वो मुरझा जाता है, उसमें जो फूल होते हैं वो दो चार खिलते हैं, उसके बाद उसमें फूल नहीं आते हैं। उसका कारण एक ही यही रहता है कि आप उसकी जो मिट्टी बनाते हैं, ये देखिए जैसे मैंने गुलदाउदी के पौधे जो कटिंग से लगाए थे उसकी जो मिट्टी बना रखी है उसके बाद रिपोर्ट करें मैंने इनको। ये देखिए इसमें रेता मिक्स है, रेता ज़रूर मिक्स होना चाहिए आपके पौधे में, क्योंकि रेता जो होता है वो पानी को जो है होल्ड नहीं करता है। पानी को जो मिट्टी होल्ड करेगी उससे आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। रेते में जो है पानी होल्ड नहीं होता है, ये पानी इसमें जो है जो इसके ड्रेनेज होल है उससे निकल जाता है। तो इस तरीके से आप मिट्टी बनाएंगे। इसमें फोर्टी परसेंट जो है गार्डन सॉइल लेंगे और ट्वेंटी परसेंट इसमें रेता लेंगे, जो रेता या जो बजरी जो आपके कंस्ट्रक्शन साइड में मिलती है वो मिलाएंगे। अगर आपके मिट्टी में अगर रेता पहले से मौजूद है तो आप रेता ना मिलाएं, उसमें आप फोर्टी परसेंट जो है आप उसमें गोबर की खाद मिलाएं और इसमें नीम खली मिलाना ज़रूरी है। नीम खली जो होती है, नीम खली से जो पौधा है उसमें फंगस नहीं लगता है और पौधे को जो है पोषण तत्व मिलते हैं, क्योंकि नीम खली में जो है phosphorus, potassium, calcium, magnesium, boron, ये सब प्रकार के जितने माइक्रो और जो न्यूट्रिशंस होते हैं, माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिशंस होते हैं, सब पौधे को प्राप्त हो जाते हैं। तो आप नीम खली ज़रूर मिलाएं आपके पौधे की मिट्टी में। इस तरीके से आप पौधे को जो रिपोर्ट करेंगे, नर्सरी से ला रहे हैं या आप कटिंग के थ्रू ग्रो कर रहे हैं, तो आप इस तरीके से मिट्टी बनाएंगे तो उसकी ग्रोथ अच्छी होगी। तो आप उसमें नीम खली का प्रयोग ज़रूर करें। और गोबर की खाद अगर आपको मिल रही है तो गोबर की खाद बेस्ट होती है, सबसे अच्छी जो ग्रोथ के लिए होती है गोबर की खाद ही होती है। और अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप तब वर्मी कंपोस्ट या जो है किचन वेस्ट से जो कंपोस्ट बनाते हैं वो भी मिला सकते हैं उसमें। तो आप सबसे पहले जो पौधे की जो है अगर आपने लगाया हुआ है पहले से तो उसकी हल्की हल्की गुड़ाई कर दीजिए इस तरीके से, हल्की एक दो इंच आप इसकी गुड़ाई कर दीजिए, जिससे क्या होगा इसमें जो हवा का संसरण होगा पौधे में की जो मिट्टी में है वो होते रहेगा। क्योंकि पौधे की मिट्टी जो अगर हमारी ठोस बन जाएगी तो उससे क्या होगा, पौधा जो है ग्रोथ नहीं करेगा, पौधा सूखने की कगार में आ जाएगा। इस तरीके से आप गुड़ाई करेंगे तो उसके बाद इसमें देखिए ये जो चाय पत्ती और केले के छिलके हैं, ये ये देखिए आप देख रहे होंगे, मैं ये इकट्ठा करे रहता हूँ। ये चाय पत्ती और केले के छिलके छिलके इसमें पोटेशियम की मात्रा बहुत अच्छी होती है, जिससे कि आपका पौधे की जो फ्लावरिंग होगी अच्छी होगी और ग्रोथ भी अच्छी होगी। तो इस तरीके से आप जो चाय पत्ती है या केले के छिलके आपके घर पे ही मिल जाएंगे। इस तरीके से आप पौधे की जो मिट्टी है उसमें डाल देंगे। और जो केले के छिलके हैं इनको आप बारीक काट के डाल देंगे पौधे की मिट्टी में। इस तरीके से आप केले के छिलके जो है बारीक काट दीजिए। केले के छिलके आप धूप में सुखाएंगे उसके बाद ही काटने हैं, क्योंकि अगर कच्चे केले के छिलके आप इसमें डाल देंगे तो उससे क्या होगा, फंगस आने का डर रहता है। तो केले के छिलके जो आप सुखाकर इसको यूज करेंगे तो इससे इसमें पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है और पौधे की मिट्टी भी जो है बहुत पोरस बनती है, जिससे कि आपकी मिट्टी जो है ठोस नहीं बन पाएगी। अगर मिट्टी अगर पोरस होगी तभी पौधे में विकास अच्छा होगा। कोई भी आप पौधे में अगर यूज करेंगे इस खाद को तो आपके पौधे की जो मिट्टी है पोरस बनेगी और जो ग्रोथ अच्छी करेगा, क्योंकि इसमें कई प्रकार के न्यूट्रिशंस होते हैं। इस तरीके से आप पूरे मिट्टी को उसके बाद मिला देंगे जो आपने गुड़ाई करी थी। और इसको ये जो पौधा है इसको धूप में रखना ज़रूरी होता है। इसको आप धूप दिखाएंगे तभी इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले पाएंगे। और इसको आप धूप में ज़रूर रखें इस पौधे को। आप गुलदाउदी के पौधे को अगर लगा रहे हैं तो उसको धूप में रखना ज़रूरी होता है। और एक चीज़ और देखिए, ये जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था, आपने जो मिट्टी में यूज भी करा होगा इसको अगर स्टार्टिंग में, तब भी अच्छी रहती है मिट्टी। और अगर आप इसको हर दस पंद्रह दिन में इसको यूज कर रहे हैं पौधे की मिट्टी में, तो इससे क्या होता है, फंगस आने का डर नहीं रहता है पौधे में। यह है नीम खली, देखिए जो मैं बता रहा था आपको, नीम खली में बहुत प्रकार के पोषक तत्व होते हैं। और नीम आपने सुना ही होगा, नीम जो है पौधे की जो ग्रोथ के लिए भी अच्छा होता है और नीम आप हम हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है। नीम का कई लोग पानी भी पीते हैं। तो नीम में कई प्रकार के पोषक तत्व होते हैं और इससे जो कीड़े भी नहीं लगते हैं पौधे में। तो इस तरीके से आप इसको मिट्टी में मिला देंगे। ये जो नीम खली है ये बनती है जो नीम के पेड़ में जो बीज लगते हैं वो जब सूख जाते हैं तो उसको पीस के बनाई जाती है, उससे उसी से नीम ऑयल भी बनता है और उसी के जो ये ठोस पदार्थ निकलता है, इसको नीम खली कहते हैं। ये पौधे के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इस तरीके से आप इसको डाल देंगे और अगर आपके पौधे की मिट्टी में मॉइस्चर नहीं है तो इसमें हल्का हल्का पानी डालेंगे। पानी की मात्रा अगर पौधे की मिट्टी में कम करेंगे, जितनी कम करेंगे उतना अच्छा है, उतना अच्छा विकास होगा इसका पौधे का। तो आप अगर गुलदाउदी के पौधे की इस तरीके से केयर करेंगे तो आपके पौधे में आने वाले समय में जो है फ्लावरिंग अच्छी होने लग जाएगी। दोस्तों, इस तरीके के जो वीडियो हैं मैं बनाते रहता हूँ। आप आ, मेरे चैनल में अगर नए जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और आने वाले जो वीडियो होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँचे, इसलिए आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।